Hello friends, level traders YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले ये स्टैंडर्ड DISCLAIMER है जो आप पढ़ सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डिस्कस करेंगे bat harmonic bat harmonic जो कि क्रिएट हुआ है demand zone के आसपास। तो बैट हार्मोनिक क्या है, bat harmonic chart pattern क्या है, और जब ये bat harmonic chart pattern demand zone के आसपास क्रिएट हो तो उसका प्रोबेबिलिटी और बढ़ जाता है कि वो वहाँ से रिवर्सल हो। तो इस चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में पूरी तरह से analysis करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि आप अभी तक अगर ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। और कुछ क्वेरी अगर आपका है तो ईमेल आईडी भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन से, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। तो तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए ये जीरोधा का गाइड प्लेटफॉर्म है। तो जो ये बैट पैटर्न है, तो बैट पैटर्न फॉर्मेशन हुआ है ग्राफाइट ग्राफाइट स्टॉक का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राफाइट में। तो ये फॉर्मेशन कैसे हुआ है, देखिए यहाँ से प्राइस का मोमेंटम यहाँ तक गया, ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ तक रिट्रेसमेंट हुआ, फिर यहाँ से यहाँ तक हुआ, फिर यहाँ से फॉल जो फॉल आया है वो यहाँ तक हुआ है। तो इन तीनों इन जो ये पिक पॉइंट को और लो पॉइंट को, स्विंग हाई स्विंग लो को अगर आप जोड़ेंगे तो एक बैट का फॉर्मेशन होता है। लेकिन एट the same time अगर आप देखेंगे तो ये लोअर साइड पे यहाँ यहाँ से जहाँ से वो फॉर्मेशन होना शुरू हुआ है, ठीक वहीं पे इसका demand zone create हो रहा है। demand zone सिर्फ इसी जोन यहाँ से शुरू हुआ इसके लिए नहीं है। आप अगर इसको थोड़ा पुराना डाटा में अगर आपको दिखाऊं तो देखिए demand zone देखिए यहाँ से यहाँ पे एक बार उसने सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश किया, फिर उसने तोड़ा, फिर जहाँ उसने सपोर्ट लिया था उसी जोन को रेस्पेक्ट करते हुए वो रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर उसी जोन को रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर उसी जोन को रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर उसी जोन के आसपास थोड़ा कंसोलिडेट करने की कोशिश किया, फिर ऊपर गया, फिर वहाँ से जहाँ से वो चार पांच बार वहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा था उसी जोन से वो रेस्पेक्ट करके ऊपर गया, फिर नीचे नीचे आके फिर उसी जोन से रेस्पेक्ट करके ऊपर गया। अब भी क्या हुआ है, अभी रिसेंटली यहाँ से उसने सपोर्ट लेके ऊपर भागा है और एट प्रेजेंट एट प्रेजेंट अगर आप देखें ठीक उसी जोन demand zone के आसपास आ गया है। तो इतनी बार अगर स्टॉक एक ही जोन को रेस्पेक्ट करे और एक ही जोन में सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेता है तो वो एक demand zone बन जाता है। तो demand zone के आसपास से उसको बाउंस बैक बाउंस बैक लेने का चांसेस प्रोबेबिलिटी और बढ़ जाता है। देखिए बैट पैटर्न तो ठीक है, बैट पैटर्न ठीक है, लेकिन वो एक demand zone के आसपास भी आ चुका है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी और चांसेस यहाँ से बाउंस बैक करने का ज़्यादा बढ़ जाता है।
सिमिलरली अगर आप अपसाइड में देखेंगे तो यहाँ पे एक डिमांड जोन क्रिएट हुआ है, ठीक है। ये डिमांड जोन किसका है? ये सप्लाई का डिमांड सप्लाई का जोन है, तो इसको हम सप्लाई जोन, तो आप देख सकते हैं ये जो ब्लू कलर का जो जोन है, ठीक है, ये ब्लू कलर का जो जोन है तो उसको हम डिमांड जोन कहते हैं कि यहाँ से प्राइस आएगा तो एक रिवर्सल पैटर्न बन सकता है। और ये जो रेड कलर का ये जो जोन है अपसाइड में, तो इसको हम बोलेंगे सप्लाई जोन। तो देखिए यहाँ पे सप्लाई जोन इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे देखिए वो बहुत बार इसको रेस्पेक्ट करते हुए ऊपर जाने की कोशिश किया है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे जो कैंडल का जो विक है, विक आप देख सकते हैं कितनी बार इसी जोन से वो रिजेक्ट हुआ है प्राइस। तो यहाँ पे और एक चीज़ आपको देखना है कि ये जो ट्रेंड लाइन मैंने अपसाइड के डायरेक्शन में डाउन ट्रेंड में ड्रॉ किया हुआ है, तो ये ट्रेंड लाइन को अगर आप देखेंगे one two three three time इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से वो रेस्पेक्ट करके नीचे आया है। तो अगर ये ऊपर यहाँ से प्राइस एक्शन के बेसिस पे हमको ट्रेड लेना है तो ये एक ही दिन में आपको पूरा टारगेट देगा ऐसा नहीं है, ये आपको जनवरी मंथ एक्सपायरी तक आपको मिल जाना चाहिए। अगर ये अगर ये यहाँ से बाउंस बैक करने का करने का कोशिश करता है और based on price action, price action मतलब आपको कैंडल का क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। मतलब आज का दिन अगर आप कैंडल देखेंगे तो आज का दिन जो कैंडल है वो डिमांड जोन के आसपास जाके क्लोज दिया है। इसका क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो सेवन नाइन्टी फोर है, ठीक है। तो सेवन नाइन्टी फोर अगर क्लोजिंग है क्लोजिंग है तो प्राइस एक्शन मतलब एक दो ग्रीन कैंडल के ऊपर दो ग्रीन कैंडल हायर हाई बनना चाहिए क्लोजिंग बेसिस पे, एंड सेकंड जो ग्रीन कैंडल बनेगा उसके हाई के ऊपर जब ट्रेड करें तब आप ट्रेड ले सकते हैं। स्टॉप लॉस डाल सकते हैं स्विंग लो यहाँ पे, या थोड़ा अगर आप स्टॉप लॉस थोड़ा रखेंगे तो ये जो स्विंग लो है, इसका जो स्विंग लो है आप देख सकते हैं इसका लो है सेवन सिक्सटी फाइव, तो सेवन सिक्सटी फोर में आप स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के आप इसको स्विंग ट्रेडिंग के लिए ले सकते हैं जनवरी एक्सपायरी तक, ठीक है। तो ये जब भी आप आ, ट्रेड लेंगे, अगर आप ऐसा होता है प्राइस एक्शन का अगर फॉर्मेशन, ये तो अभी हुआ नहीं है, उम्मीद है कि यहाँ से ऊपर जाने की वो कोशिश करेगा। अगर ऊपर वो जाता है बेस्ड ऑन प्राइस एक्शन तो कितना ऊपर जा सकता है, मतलब मेरा कहने का मतलब है टारगेट कहाँ तक हो सकता है। तो टारगेट के लिए मैं आपको बोल दूं कि आप अगर फिबोनाची ड्रॉ करेंगे, ठीक है, फिबोनाची ड्रॉ करेंगे यहाँ से यहाँ तक का जो फॉल हुआ है, ठीक है, यहाँ तक यहाँ तक का जो फॉल हुआ है फिबोनाची ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे देखिए thirty eight point two percent thirty eight point two percent लगभग आपका एट प्रेजेंट आ रहा है, एट प्रेजेंट आ रहा है नाइन हंड्रेड के। तो नाइन हंड्रेड आपका फर्स्ट टारगेट होगा। Sixty one point eight percent जो डिट्रेचमेंट है वहाँ तक अगर जाता है नाइन फिफ्टी सिक्स तक जाने का चांसेस है। ये मैं सिर्फ प्रेजेंट सिनेरियो में मैं आपको बोल रहा हूँ क्या टारगेट होगा, लेकिन नाइन हंड्रेड तक तो आपको मिल जाना चाहिए। अगर अभी nine nine seven ninety four पे स्टॉक प्राइस चल रहा है, ठीक है। तो ये बैट हार्मोनिक का पैटर्न है जो हम डिमांड जोन के आसपास से लेके इसको ट्रेड करने का कोशिश करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो analysis है, demand zone जो क्रिएट हो रहा है सेवन सिक्सटी फाइव से लेके आठ सौ के आसपास, bat harmonic pattern भी फॉर्मेशन हो रहा है। करंट मार्केट प्राइस अगर आप देखेंगे स्टॉक का तो current market market price seven ninety four है। As per our analysis it can it it will go it will come eight hundred to seven sixty seven sixty five level जो कि आ चुका है, सेवन नाइन्टी फोर इसका स्टॉक प्राइस है, एंड बाउंस बैक अगेन। तो यहाँ से बाउंस बैक लेने का नाइन्टी परसेंट चांसेस आप बोल सकते हैं है। अगर ये प्राइस एक्शन के बेसिस पे हम ट्रेड लेंगे, अगर ये प्राइस एक्शन फॉर्मेशन ना हो के सेवन सिक्सटी फाइव का जो लेवल है, जो ये जो लाइन मैंने खींचा हुआ है ब्लैक कलर का, ठीक है, ये लाइन को जो अगर क्रॉस करके नीचे की ओर आता है तो हम इसमें ट्रेड नहीं लेंगे, ये फिर डाउन ट्रेंड में चला जाएगा, ठीक है। अगर इसको बाउंस बैक लेना ही है तो सेवन सिक्सटी फाइव को बिना ब्रेक किए हुए प्राइस एक्शन फॉर्म फॉर्म करके यहाँ से उसको ऊपर जाना चाहिए। अगर ये ऊपर जाता है तो इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा नाइन हंड्रेड का और सेकंड टारगेट नाइन सिक्सटी के आसपास, नाइन फिफ्टी में आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। जब भी आपको nine hundred first target achieve हो, आपको eighty percent of your position आपको बुक कर लेने हैं। तो ये था एक bat harmonic pattern. उम्मीद करता हूँ कि ये बैट और हार्मोनिक बैट हार्मोनिक जो चार्ट पैटर्न है उसके साथ साथ हम इंक्लूड कर रहे हैं इसमें demand zone. जब भी ये पैटर्न आपको demand zone के आसपास क्रिएट हो, सिर्फ आप बैट पैटर्न को ट्रेड मत करिए। बैट पैटर्न तो ऐसे सौ फॉर्मेशन होते रहते हैं, लेकिन demand zone के आसपास अगर ये फॉर्मेशन हो तो उसका चांसेस ऑफ प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है कि वहाँ से वो रिवर्स हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा ग्राफाइट को। ये मेरा खुद का analysis है, अगर मेरे analysis के बेसिस पर आप ट्रेड मत करिए, आप अपना analysis करिए और ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र और कंसल्टेंट के साथ एडवाइस कर लीजिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, and thank you so much for watching this video. Thank you so much.